हेलो फ्रेंड्स तो वेलकम तो आवर चैनल आई होप यू अलर वेल तो अब आज इन रोग प्लस मॉडल को डिसकुश करेंगे प्लस मॉडल जो है आपका इंफॉर्मेशन लेटरसी मॉडल के अंतर गताता है प्लस मॉडल के अंदर चार कंपोनेंट्स होते हैं पहला होते है पीस मॉडल परिशन आप कहा से रहा है यू से यूज़ आप किस ट्रेंशन को रिज्द कर रहे हैं किस टाइब के इंफर्मेशन का यूज कर रहे हैं अब देखिए प्लस प्लस मॉडल के creator कौन है तो J.E. Herring, इसका जो process का, इसका जो process है, वो क्या था, पहले purpose, फिर location, फिर use, और फिर self-evolution, अब देखिए इस topic से question किस तरीके से पूछा जाता है, portion UGC में इस तरीके से आ रखा है, identify the components of the plus model of information literacy from the following people, location, users, आपसे components से पूछा जाता है, कि कौन कौन सा components plus model के अंतर गता है, तो B and C location and use, तो एक और बर हम लोग इस topic का revise कर लेते हैं, plus model जो है आपका information literacy model के अंतर गता है, इसके बाद plus model के अंदर आपका आता है, people, P से purpose, L से location, U से use, S से self evolution, ये James Herring के द्वारा दिया हुआ है, P से होता है कि आप इसमें बता रहे हैं कि आपका जो किस purpose के लिए आपने investigation किया, L से location आप कहां से information को ले रहे हैं, यू, U say use, आप किस type के information को use कर रहे हैं, किस type के information को result कर रहे हैं, एसे self evolution लोग को देख रहे हैं कि आपने किस टाइब जो लोग हैं वो कि इस information को पाकि किस टाइब से इसको apply कर रहे हैं future के लिए कि तरी किसे use कर रहे हैं किस तरी किसे learn कर रहे हैं तो यह आपका उगया plus model यह हमने देख लिए question किस टाइब से question आता है एक यह भी आपसे पूछा जाता है कि purpose model का इस steps बताना तो पहले आएगा पर परपस ऐसे location यूज और self evolution तो थैंक्यू फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स वीडियो में सब तक नश्ते रहेगा पढ़ते रहेगा और चैनल को like से subscribe करना बिल्कुल बद लूद होगा और आपको को भी डाउट होगा तो आप मेरे facebook, telegram और instagram के id से जोड़ सकते हैं उसका link यह description box पे मैं डाल दूगी तो thank you